आज के इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में whatsapp download nahi ho raha hai तो आप इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन के अंदर यहाँ पे whatsapp डाउनलोडिंग में लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे हम इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इस प्रकार से चक्री घूमता है, लेकिन ये कंप्लीट नहीं होता है और हमारा whatsapp यहाँ पे download nahi ho raha hai. अगर आपके भी फ़ोन में कुछ इस प्रकार से प्रॉब्लम हो रहा है और यहाँ पे whatsapp download nahi ho raha hai आपके फ़ोन के अंदर, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपके फ़ोन के अंदर whatsapp download या फिर इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो इसका काफ़ी सारा रीज़न हो सकता है। यहाँ पे मैं आपको कुछ स्टेप batane wala hu, आपको फॉलो करना है और वीडियो को लास्ट तक देखना है। 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो है whatsapp download यहाँ पे नहीं हो रहा है। मैं यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ तो भी नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे play store के होम पेज पे आना है और यहाँ पे play store पे जैसे आप आ जाते हैं, अब जो यहाँ पे आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अपडेट्स अवेलेबल, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ नोटिस करना है, आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन के अंदर पहले से एक गेम जो है वो download हो रहा है, इस वजह से हमारा जो है whatsapp यहाँ पे download नहीं हो रहा था। अब दोस्तों कई बार क्या होता है, आपका जो है पुराना वाला एप्लीकेशन यहाँ से कुछ इस प्रकार से अपडेट भी होता रहता है। अब यहाँ पे अपडेट होने की वजह से आप जो है whatsapp download में लगाते हैं तो पहले ये download होता है, इसलिए आपको वहाँ पे वेटिंग देखने को मिलता है या फिर पेंडिंग देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पे एक बार चेक कर लेना है कहीं भी कुछ भी download में नहीं लगा हो, और यहाँ पे अगर लगा हुआ है तो आपको कैंसिल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप whatsapp को जा कर के download कीजिएगा तो download हो जाएगा। अगर आपके फ़ोन में फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो मैं आपको एक काफ़ी आसान सेटिंग बताता हूं और काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग। इस सेटिंग को जैसे आप कर लेते हैं play store के अंदर आपका कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो ठीक हो जाएगा और दोस्तों बहुत ही आसानी से आपका whatsapp download होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आएंगे। सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐप्स सेटिंग है, सिंपली हम यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आपको सर्च वाला बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है play store. यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल play store आ गया, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करना है। अब जो है आपको यहाँ पे ओके वाला बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे जो है डेटा क्लियर कर देते हैं आपका जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा और आपका जो है whatsapp download होना स्टार्ट हो जाएगा।
कुछ इस प्रकार से आपके फ़ोन के अंदर सेटिंग नहीं खुल रहा है तो आपको जो है play store को थोड़ा देर दबा करके रखना है। यहाँ पे आई बटन पे आप आ जाइएगा, यहाँ पे आई बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से भी आप इस सेटिंग के अंदर आ सकते हैं। अब दोस्तों एक बार डेटा क्लियर करने के बाद अगर आप दोबारा से यहाँ पे play store खोलते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा पहली बार खोलने में, और यहाँ पे जैसे आपका play store ओपन हो जाएगा, अब जो आप यहाँ पे व्हाट्सएप को download करने जाइएगा तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से आप भी अपना प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।